नमस्कार दोस्तों, cg JOBS News के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में Sahayak shikshak Prayogshala यानी असिस्टेंट teacher Lab के लिए ऑनलाइन आवेदन कैसे करें, साथ ही साथ ऑनलाइन आवेदन भरते समय कौन-कौन सी सावधानी रखें, इसकी जानकारी आज आपको इस वीडियो में जानकारी देने वाले हैं। तो उम्मीद करेंगे कि आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखेंगे ताकि आपको समझने में आसानी हो सके। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक किया जा सकता है और ऑनलाइन आवेदन करने का तरीका क्या है। व्यापम ने प्रेस विज्ञप्ति जारी किया था व्याख्याता सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए और शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए। इसके अनुसार आप ऑनलाइन आवेदन आज से शुरू कर सकते हैं। इसका ऑनलाइन आवेदन करने का लिंक एक्टिवेट हो चुका है। आप देख सकते हैं 26/4/2019 को, यानी कि 26/4/2019 आज से 26 अप्रैल से आगामी आप 26 मई 2019 तक, यानी कि 26/5/2019 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। परीक्षा की तिथि जो है वो 28/7/2019 है। 28/7/2019 को इसकी परीक्षा आयोजित होगी। तो ये तो था ऑनलाइन आवेदन कब से कब तक करें। ये बात करते हैं आवश्यक शैक्षणिक अर्हताओं की। तो दोस्तों, सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला यानी असिस्टेंट teacher Lab के लिए शैक्षणिक अर्हता केवल जीव विज्ञान और गणित विषय के साथ में उच्चतर माध्यमिक प्रमाण पत्र परीक्षा उत्तीर्ण हो मांगा गया है, यानी कि इसके लिए आपको 12वीं पास होना जरूरी है। इसके संबंध में हमने कई बार जानकारी दिया था कई एक वीडियो के माध्यम से कि आप बिना डीएड बीएड टेट के भी आप रेगुलर शिक्षक बन पाएंगे। और इसके बारे में 2-3 वीडियो हमने जारी किया था जिसमें आप सभी साथियों ने जो हम पर विश्वास करते हैं उन्होंने सही समझा था और बहुत सारे साथी जो है इसको फेक न्यूज़ है करके बहुत सारे साथी जो है, अ, कमेंट भी कर रहे थे। तो साथियों, ऐसा नहीं है, हमने जो बताया था वो बिल्कुल सही है, सही निकला। और इसके लिए न कोई डीएड बीएड और कोई टेट मांगा गया है, केवल 12वीं पास उत्तीर्ण अभ्यर्थी भी इसमें फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन उनका सब्जेक्ट जीव विज्ञान गणित विषय होना चाहिए। 12वीं में साइंस सब्जेक्ट आपका होना चाहिए। उच्चतर माध्यमिक प्रमाण पत्र परीक्षा आपको उत्तीर्ण होना जरूरी है और आप सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला के लिए यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। तो हमारे द्वारा जो आपको जानकारी पिछले बार 2-3 वीडियो में दी गई थी कि 12वीं पास उम्मीदवार भी आप सहायक शिक्षक यहाँ पर रेगुलर शिक्षक की भर्ती में फॉर्म भर सकते हैं और शिक्षक बन सकते हैं, तो कोई फेक जानकारी आप सभी को नहीं दी गई थी। आप निश्चिंत होकर इसमें फॉर्म भर सकते हैं और इसके लिए आप जो है पात्र भी होंगे अगर आप परीक्षा में पास हो जाते हैं तो। आइए दोस्तों, हम बात करते हैं इसके लिए न्यूनतम आयु सीमा क्या है। दोस्तों, सीधी भर्ती के इन पदों पर भर्ती के लिए आपको आयु सीमा 1 जनवरी 2019 को न्यूनतम आपकी 21 वर्ष की आयु सीमा आपने पूरी कर ली हो और अधिकतम 35 वर्ष की आयु से अधिक न हो, यानी कि न्यूनतम आयु सीमा आपकी 21 वर्ष हो और अधिकतम आयु सीमा 35 वर्ष से ज़्यादा ना हो। और आयु सीमा में जो छूट दी जाती है शासन के अनुसार, वो आपको यहाँ पर छूट की पात्रता होगी, जिसमें एस टी, एस सी और अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों को आयु सीमा में यहाँ पर जो छूट दी जाती है वो छूट यहाँ पर दी जाएगी। लेकिन यहाँ पर स्पष्ट कहा गया है कि आयु सीमा में अधिकतम पाँच वर्ष तक शिथिलनीय होगी। तो आयु सीमा में जो छूट निर्धारित की गई है शासन के अनुसार, वो छूट यहाँ पर आपको लागू होगा। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा की जानकारी के बाद अब हम आपको बताते हैं कि आप ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे। अगर आप चाहते हैं ऑनलाइन आवेदन आपने मोबाइल या फिर आप कंप्यूटर पर स्वयं से करना चाहते हैं, अगर आप किसी भी साइबर कैफे या फिर अन्य जगह से आप ऑनलाइन आवेदन नहीं करना चाहते, स्वयं के माध्यम से आप ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं, तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखेंगे ताकि स्टेप बाय स्टेप आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकें। अगर आप मोबाइल फ़ोन पर ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं या कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर, तो आप गूगल क्रोम को ओपन कर लीजिएगा। और अगर गूगल क्रोम में अगर आप मोबाइल से फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप उसका जो डेस्कटॉप वर्जन होता है गूगल क्रोम का, उसे आप ऑन कर लीजिएगा। जैसे डेस्कटॉप आप ऑन करते हैं तो आपके सामने गूगल का जो पेज है वो इस प्रकार से बड़ा हो जाएगा। जहाँ जहाँ पर दोस्तों आपको टाइप करना है सी जी व्यापम। सी जी व्यापम लिखते कि आपके सामने में व्यापम का जो सर्च पेज है वो इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। सबसे शुरू को आपको ओपन करना है। जैसे ही आप सबसे शुरू को ओपन करते हैं आपके सामने में व्यापम का ऑफिशियल वेबसाइट जो है, ऑफिशियल पेज, वो आपके सामने में ओपन हो जाएगा। और दोस्तों आप देख पाएंगे कि सबसे शुरू में ही आज के डेट में अभी कुछ समय पहले व्यापम ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर इसका लिंक जो है एक्टिवेट कर दिया है सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला असिस्टेंट टीचर लैब के लिए। और इसी जो शुरू में सबसे पहले जो दिख रहा है आप उसको टच करके ओपन कर लीजिएगा। जैसे ही आप उसे टच करके ओपन करते हैं, थोड़ा प्रोसेसिंग लेने के बाद आपके सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो जाएगा, जो कि व्यापम के ऑफिशियल वेबसाइट पर इस प्रकार से आपको शो होगा, जिसमें आप देखते जाएंगे तो आपको सारी जानकारियाँ मिलेगी। ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आप नौवें नंबर पर दिए गए लिंक पर क्लिक करेंगे। दोस्तों लिंक पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने छत्तीसगढ़ व्यावसायिक परीक्षा मंडल यानी व्यापम की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगी, जहां पर आपको सहायक शिक्षक विज्ञान प्रयोगशाला ई संवर्ग एवं टी संवर्ग भर्ती परीक्षा 2019 का फॉर्म ओपन हो जाएगा और आपके सामने इस प्रकार से खुल जाएगा। तो आप यहां से अपना फॉर्म भरना शुरू कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय हमें कुछ सावधानियां रखनी है, जिसको हम फॉर्म भरते भरते आप सभी को बताते जाएंगे, जिन पर आपको ध्यान रखना है। दोस्तों फॉर्म आपको केवल अंग्रेजी में ही फॉर्म भरना है। फॉर्म भरने के बाद में आपको इसका पीडीएफ सेव कर लेना है और कहीं भी अपने आसपास के कंप्यूटर सेंटर में आपको जा करके उसका प्रिंट आउट ले लेना है, अगर आप मोबाइल फ़ोन से अपना फॉर्म भर रहे हैं तो। यहाँ पर सबसे शुरू में दिया है क्या आप छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासी हैं, तो यहाँ पर आपको हाँ करना है। और दोस्तों मैं यहाँ पर यह बताना चाहूँगा ये जो भर्ती परीक्षाएँ हो रही हैं छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती परीक्षा 2019, इसमें केवल छत्तीसगढ़ के स्थानीय निवासियों को ही फॉर्म भरने का मौका मिल रहा है। अदर स्टेट के या अन्य राज्य के निवासी इसमें फॉर्म नहीं भर पाएंगे।
क्या आप विज्ञापित पद के लिए अपेक्षित अर्हताएँ रखते हैं, इसमें भी आपको हाँ रख, हाँ करना है। और क्या आप जीव विज्ञान गणित विषय के साथ में उच्चतर माध्यमिक परीक्षा उत्तीर्ण है, यहाँ पर भी आपको हाँ करना है। जैसे कि दोस्तों हमने पहले बताया था, व्याख्याता का फॉर्म जब हमने भरा तो वहाँ पर बीएड और डीएड की अनिवार्यता यहाँ पर थी। जब हम, जब तक हम बीएड को हाँ नहीं करते थे तब तक हमारे पास फॉर्म ओपन नहीं होता था। यहाँ पर हमें ऐसा कोई भी जानकारी नहीं मांगी गई है जिसमें डीएड, बीएड और टीईटी का उल्लेख हो, यानी यहाँ पर केवल बारहवीं पास उम्मीदवार ही फॉर्म भर सकते हैं, जैसे कि आपको ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट में भी बताया गया है। अगर आप महासमुंद जिले के लिए भरना चाहते हैं तो यहाँ पर यस भरिए, अगर गरियाबंद के लिए नहीं भरना चाहते हैं तो नो भरिए, धमतरी के लिए अगर आप भरना चाहते हैं तो यस भरिए, बेमेतरा के लिए अगर नहीं भरना चाहते हैं तो नो भरिए। आप सारी जानकारियाँ एडवर्टाइजमेंट जो विभागीय विज्ञापन दिया हुआ है, पदों की जानकारी वहाँ पर विस्तृत रूप से दे दी गई है, कौन कौन से ज़िले में कितने पद हैं, तो पद के अनुसार आप उन ज़िलों के लिए भी फॉर्म यहाँ पर भर सकते हैं। अगर आप चाहें तो सभी ज़िलों के लिए भी यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं। आपको एजुकेशन डिपार्टमेंट के अंतर्गत में बाईस ज़िले के लिए यहाँ पर फॉर्म का चयन करने को मिलेगा। साथ ही साथ में आपको ट्राइबल डिपार्टमेंट जो है टी संवर्ग, जिसके लिए आपको सोलह ज़िलों में चयन करना पड़ेगा। अगर आप सभी ज़िलों में नहीं जाना चाहते तो कम से कम आपको एक एक ज़िले का चयन यहाँ पर करना ज़रूरी है। और अगर आप इसमें केवल एक ही जगह पर फॉर्म भरना चाहते हैं तो बाकी जगह पर आपको नो भरना पड़ेगा, लेकिन आपको सभी को यहाँ पर फिलअप करना पड़ेगा। तो यहाँ पर इस प्रकार से फार्म है जिसमें ई संवर्ग के लिए आपको बाईस ज़िलों में फॉर्म भरने का मौका मिलेगा। तो इन सभी बाईस ज़िलों में आप भर दीजिए, क्योंकि हमको तो जॉब चाहिए ही। तो सभी ज़िलों में आप यहाँ पर यस यस भर दीजिएगा, लाइन से आप भरिए। टी संवर्ग के लिए फिर उसी प्रकार से हमको करना है, कम से कम एक जगह पर यस करना है या फिर नो करना है, यहाँ पर आपको भरना है। जिसमें आप नहीं जाना चाहते वहाँ पर नो कीजिए, जहाँ पर आप जिस ज़िले में जाना चाहते हैं वहाँ पर यस कीजिएगा। इसको भरने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर अपनी जानकारी देनी है, बेसिक जानकारी आपको पूछता है व्यापम। जैसा कि हमने कई वीडियो में बताया कि व्यापम जो है केवल हमको बेसिक जानकारी ही पूछता है और व्यापम का फॉर्म एकदम ईजी होता है। हम घर बैठे भी अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से थोड़ी सावधानी करते हुए भर सकते हैं, क्योंकि हड़बड़ी में ज़रूर कुछ ना कुछ गलतियाँ हो जाती हैं जिन पर जो है बाद में हमको पछतावा होता है। तो बिल्कुल सावधानी से भरिएगा और पूरा वीडियो ज़रूर देखिए, तब कि आपको जो है समझने में आसानी हो। इसके बाद में आप अपना कैंडिडेट का नाम अपने बारहवीं के मार्कशीट के हिसाब से आप यहाँ पर भरना है, पहले नंबर पे कॉलम पे। दूसरे नंबर पे कॉलम पे यहाँ पर आपका पिताजी का नाम, फादर, मदर या फिर हस्बैंड का नाम, अगर आपकी शादी हो गई तो हस्बैंड का नाम यहाँ पर लिखिएगा और यहाँ पर आपको भरना है। साथ ही साथ तीसरे नंबर कॉलम पे आपको जन्मतिथि डालना है। चौथे नंबर पे आपका लिंग और कैटेगरी कास्ट पाँचवें नंबर पर, आप भूतपूर्व सैनिक है तो यस भरिए, अन्यथा नो भरिए यहाँ पर। और अगर आप दिव्यांग व्यक्ति हैं तो सातवें नंबर पर पीडब्ल्यूडी में यस या नो भरिएगा। यहाँ पर जो है फीस अपने आप यहाँ पर आ जाता है, फीस को हमको भरने की ज़रूरत नहीं है। हाइट अपना सेंटीमीटर में डालिए, वेट अपना किलो में डालिए, मैरिटल स्टेटस आप अनमेरिड हैं या मेरिड है इसको भरिएगा। आपका कोई आइडेंटिफिकेशन मार्क, तिल, मासा, या मोल पहचान चिन्ह जो भी होता है, कट मार्क्स, बर्थ, बर्थ मार्क्स, ये सारी जानकारी यहाँ पर कम से कम एक ठो यहाँ पर आपको फिलअप करना है। दसवें नंबर कॉलम पर यहाँ पर ध्यान रखिएगा, यहाँ पर बहुत सारे साथी गड़बड़ कर देते हैं। यहाँ पर आपको ऐसे फॉर्मेट बनाना है साथियों जो कि आपको फोटोग्राफ सबसे ऊपर में फोटोग्राफ चिपकाना है। अगर आप खुद से फॉर्म भर रहे हैं तो सबसे ऊपर में फ़ोटो चिपकाइए, फ़ोटो के ठीक नीचे में आपको दस्तखत करना है ठीक सीध में, उसके ठीक नीचे में आपको कैपिटल लेटर में अपना नाम लिखना है और उसके ठीक नीचे में आपको थंब इंप्रेशन अपना अंगूठा लगा करके वहाँ पर लगाना है। और उसको जो है आपको फ़ोटो खींच करके आप कैम स्कैनर की मदद से या फिर बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो है आपको मिल जाएंगे प्ले स्टोर पर, वहाँ की मदद से उसकी सहायता से आप उसको स्कैन करके अच्छे से चालीस से पचास के बी तक का फ़ोटो साइज़ यहाँ पर बना करके इसमें अपलोड कर सकते हैं। और ध्यान रखें कि सबको एक साथ करना है, अलग-अलग आपको यहाँ पर मौका नहीं मिलेगा, सभी को एक साथ फॉर्मेट में जमा करके आपको करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर तेरहवें नंबर पर अपना एड्रेस भरिए, चौदहवें नंबर पर अपना मोबाइल नंबर, पंद्रहवें नंबर पर अपना ईमेल आईडी डालने के बाद में छठवें नंबर पर आपको एग्जाम सिटी मिल जाएगा, जिसमें से आपको सभी सत्ताईस ज़िलों में एग्जाम सेंटर यहाँ पर बनाया गया है। तो अपने सुविधा अनुसार जिस भी ज़िले पर आप एग्जाम देना चाहते हैं उस ज़िले का आप यहाँ पर चयन कर सकते हैं। तो अपने सुविधा अनुसार यहाँ पर अपने ज़िले का चयन कर लीजिए। और यहाँ पर जो है सारी जानकारियाँ भरने के बाद में आपको I agree पर टिक करके बाद में यहाँ पर जो है कैप्चा कोड दिख रहा है। बहुत सारे साथियों को मालूम नहीं होता कैप्चा कोड क्या होता है, तो यहाँ पर F R double E free लिखा हुआ ये कैप्चा कोड है दोस्तों। इसको भरने के बाद में आपको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप इसमें सबमिट करते हैं आपको पेमेंट के लिए कहा जाएगा। क्योंकि मैंने फॉर्म अभी नहीं भरा है तो मैं पेमेंट की गेटवे तक नहीं जा सकता, फॉर्म को पूरा भरना पड़ेगा तभी मैं पेमेंट गेटवे तक जा सकता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर इसको सबमिट कीजिए। सबमिट करने के बाद में आपको पेमेंट गेटवे पर जाएंगे तो वहाँ पर क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, अगर आपका एटीएम कार्ड है, डेबिट कार्ड है, क्रेडिट कार्ड है, वहाँ से भी आप सिलेक्ट करने के बाद में अपना ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं और इसका प्रिंट आउट अपनी सुविधा अनुसार पीडीएफ बना करके सेव कर सकते हैं अपने मोबाइल पर या फिर प्रिंट आउट ले सकते हैं।